बॉर्निंग स्टुडेंट्स वेल्कम टू पंजाबी क्लास अफ प्लस टू दियर स्टुडेंट्स ए लेक लगातार वद रही वसों अते मनुखी लापरवाही दी दूसरी वीडियो है जिस विच असी पेज 91 दे लास पैरा अते पेज 92 दे लास पैरा उपर चर्चा करांगे परिस्तो पहला असी पहली वीडियो विच कीते कमदी दोहराई करांगे असी पहली वीडियो विच लेख लगातार वद रही वसू अते मनुखी लापरवाही दे सार ते सफा 91 दे तिन पैर्यां ते चर्चा कीती है जिस्तों सानु प्रतक हुंदा है कि तर्ती उपर वद रही मनुखी वसू अते मनुख द्वारा कुद्रत प्रती वर्ती जा रही लापरवाही दे कारण तर्ती उपर पाणी दे साधन खत्म हो रही हन। उथे दुझे पासे अबादी दे वादे कारण आवा जाई दे साधन अते कार खाने वाद रही हन। इना साधन अते कार खाने ते उद योगां विच पेट्रोल, डीजल अते कोईला बालया जानता है। जिस देन तीजे वजों कारबन डाइकसाइड गैस वायू मंधल विच मिलके पुगोलिक तापमान वदा रही है। ते इस वद्धे तापमान दे कारण तर्ती दे तुरियां तो बरफ पिगल रही है जो समुंदरा दिंडुगाई विच वदा कर रही है। इस तरहां जमीन पाग समुंदर दी पेंट चल रहा है। डियर स्टुडेंट्स होन असी दूसरे दिन दे काम विच इस लेख दे सफा 91 दे लास पैरा तो लेके सफा 92 दे लास पैरा तक रीडिंग करांगे। रीडिंग तो पहला असी ओखे शब्दां दे अर्थ डिसकस करांगे। हाँ जी पेज 91 उत्पन उत्पन दा अर्थ है पैदा जां उपजना जनम। नेक्स्ट वर्ड इस डूंगाई दा अर्थ है गहराई। नेक्स्ट इस तटी खेतर पाव समुंदर नेडले खेतर पेट हो जानगे खत्म हो जानगे। नव टन्योर बुक्स एट पेज नंबर 92। हाँ जी फर्स्ट वर्ड है टापू। टापू दा पंजाबी विच अर्थ है दीप जां पाणी नाल चारे पास से तो किरिया जमीनी पाग। नेक्स्ट वर्ड सुंगर दी जा रही खुशकी पाव काट दी जा रही जमीन। नेक्स्ट वर्ड है दिन पर दिन, दिनो दिन, उलजन दा पाव है मुशकल। नेक्स्ट वर्ड है उचेची पूमिका पाव खास रोल जा विशेश हिस्सा जा विशेश योगदान। परिवर्तना पाव तबदीलियां। नेक्स्ट है अनुपाव एहसास जा महसूस करना। नेक्स्ट वर्ड है परतक्ख पाव की सपष्ट नेक्स्ट वर्ड है अवेसले पाव लापरवह जा अन गहली। परसंग विच परसंग दा अर्था आ सकदा है थे कि हवाले नाल इस विशे नाल सबंदत। हेत्च नहीं पाव की हाक विच नहीं। अगला शब्द है हाथ नहीं। हाथ नहीं पाव की काब्बु विच नहीं, कंट्रोल विच नहीं। नेक्स्ट वर्ड है पोगदा, जीवन पोगदा, पाव जीवन बतीत करदा जा जीवन गुजारदा, अगला शब्द है सूजबूज, पाव समझदारी, जा लियाकत, बुद्धी, नेक्स्ट वर्ड है निर्ख, निर्ख दा शाब्दिक अर्थ आ सकदा है कोख, पर्ख, जा नरीखन, पर्थे इस लाइन दे अमसार, इस शब्द अर्थ निकल्दा है किसे व्यक्ती दा नजरिया, जा किसे व्यक्ती दी दे विचार जा ख्याल, अगला शब्द है मुथाच, पाव की मोहताच, नेक्स्ट वर्ड है व्यापक परस्थितिया, व्यापक परस्थितिया तो पाव है तरती उपरले मजूद हलात, पुंगरिया पाव की शुरू होया जा अरंब होया, टालदारिया, बदलदारिया, जा विक्सित हुनदारिया, परणाई गई, वड़ियाई गई, सतिकारी गई, अगला शब्द है सक्खनी, सक्खनी तो पाव खाली जा वांची, नेक्स वर्ड है इकत्तर, इकत्तर तो पाव है इकठा हुना, आद, पाव की अरंबक, जा मुडला, अजी नेक्स, पद्दर, पद्दर तो पाव है दर्जा, जा स्तर, नव वी विल डू दरीडिंग, फ्रम पेज, 91, लास पेरा, एस स्थिति दे उत्पन होंच, ता पावे स समा लगेगा, पर जिन्ना कुप गोलिक तापमान होन तक वद्या है, उसे नाल बर्फदा पंगरना अरंब हो गया है, अते सागर इंच-इंच डूंगे हो रही हन, जे कर ए डूंगाई 6 इंच होर वद जावे, तामी कई वदेरे उप जाओ, तटी खेतर, सागरी फैलाओ पेट हो जानगे, अते इस सूची च शामल होनगे, फ्लोरीडा, हालेंड, बंगलादेश, तटी, पारत, अते निक्केतों वड्डे अनेका टापू, ए खेतर लगपाग सागरी सतह वाले खेतर हन, जद सागरी डूंगाँ च वदा फुट्टां दे हिसाब नाल होन लगेग ता पहला तो ही सुंगर दी जार ही खुशकी नल की भी तेगी, जेकर कोईले तेल दा, बलना ना कटेया, अते वद दी वसों दे सनमुख, जिस दी कोई आस नहीं, ता ना पुगोलिक तापमान दा वदना रुकेगा, अते ना हीं, नहीं सागरा दा ढूंगे खोना हाजी, इस पैरेड़ उपड़न तो बात सानु ए पर ताखुनदा है, कि पुगोलिक तापमान वदन कारण, तरती दे उपर ले तुर्यान दी जो बर्फ है, ओ पिगल नी अराम्ब हो गई है, ते लेखक चितावनी दिन दा है, कि बेशक फुटां दे साबनाल, अजे समु समुदर डूंगे हो जान दे हन, ता कई तटी खेतर, जेवें कि फ्लोरिडा, बंगला देश, ते पारदे कई निक्के वड़े, टापू, समुदर दी पेंट चड़ जानगे, इस तरह लेखक सुचेद करदा है, कि जेकर इंचां दे हिसाब नाल डूंगाई वदन नाल, सम समुदर दा हिसा बन जावेगा, एक चिंता दा विशा है, लेक परता करदा है, कि एस पर किरिया नूं रोकन लई, वद दी अबादी दा रोकना जरूरी है, जेस दी के कोई बहुती आस नहीं है, ते जेकर वद दी हुई अबादी नहीं रोक दी, ता फिर तेल ते कोईले बलना भी नहीं कटेगा, ते इस तरह पुगोलिक तापमान भी वद दा रहेगा, ते समुंदरा दा डूंगे होना जारी रहेगा, नौ नेक्स पेरा, दिन पर दिन उल्च दे रहन वाली, इस उल्च नूं मिथेन गैस दी वद रही उपज होर भी उलजा रही है, उलजा र मिथेन दी काश्ट वद रही है, जिसले खेतां च पाणी नूं खडा रखना पेंदा है, मिथेन दी उपजवी त्यों त्यों वद रही है, अते पुगोल दा तापमान भदोंच, इस गैस दी वी उचेची पूमिका है, जहा करनते तां सगों एक कार्बन डाइकसाइड ना नाल एक होर गैस दा जिकर कीता है कि कारबन डाइकसायड तों इलावा एक होर गैस जिसदा नाम मिथेन है, ओस गैस भी कीते जियादा, तापमान भदोंड़ी जिम्म्यवार हैं, ती मिथेन गैस दे उपजण दा मुख कारण है कि वद दी वुप्सों दे नाल-नाल काश्त ते खास तोर ते चुन्ने दी खेती बाडी नू बद आपया रहे हैं ते चुन्ने दी खेती बाडी करन लाई, खेता मीचे पाणी नू खड़ा राखना पेंदा है, ते इस खड़े पाणी दी उपर कई तरह दे कीत, नाशक आद, जहां रसाइन का खादा नू छिड़काया जन्दा है जिन्ना देन तीजे वजों मिथेन गैस उपज के वात्ता वरण वचे शामल हुंदी है ते कारबन डाइकसाइड तों वी वदेरे पुगोलिक तापमानू वधोन विच अपना खास योगदान पौंदी है नेक्स पेरा एस कुद्रत च आ रहे परिवर्तन दा मनोख उपर लगातार परबाव पेंदा रेंदा है जिस दा मनोख नू अनुपाव नहीं हुंदा अते एस तों निकलन वाले सिटे वी चाटपट परताख नहीं हुंदे हाँ जीना 17 तों परताख नहीं हुंदा है कि कुद्रत विच जो भी तव दिलिया जा परिवर्तन ओंदे हन उनना दा मनोखी जीवन दे उपर डूंगा परबाव पेंदा है बेशक ए परबाव मनोख नू एकदम परताख नहीं हुंदे जा नजर नहीं हुंदे इस कार के मन मनोख नूना परिवर्तना दा अहसास नहीं हुंदा इसे लई कुद्रत जा वातावरं दे सादारन जीवन नाल अते विशेश मनोख नाल सबंदा बारे सावदा निवर्तन दी लोड है इस पर संगच अवेस ले रहां जा लापरवाही वर्तियां मनोख दे हित्ज नहीं है इस बंद है उस बारे खास सावदा निवर्तन दी लोड है क्योंकिक्ग कुद्रत विच लियां तब दे लियां दा सबतों वधपर बहाव मनोख की जीवन दे विगाड़ जान कुद्रत विच आ है परिवर्तना वल लापरवाही वर्तना ओ अनगेलि वर्तना ओ तो इचीज मनुख दे हक विच नहीं पाव की मनुखी जीवन दे विरोध विच है मनुख देosh ईजीवन ले नुकसान दे साबत हो सकदी है अगला पैरा है एक इसे व्यक्ति दे हाथ नहीं कि ओ किस कार्च जनम लेंदा है अते किस महौल जनम लेंदा है पर जनम उपरंथ ओ किमे जीवन पोगदा है ए उस दे आपने हाथ हुनदा है उस दी आपनी सूज समझ उपर निर्बर हुनदा है हाँ जी इना सत्राव दे रीडिंग तो उसा नो ए परता कुंदा है कि लेखक ए स्पष्ट करना चौनदा है कि मनोख दा जनम केडे कारवेच केडे परिवार वे चुनदा है जा के हो जय वातावर्ण ते मोहौल वे चुनदा है जनम लेना मनोख दे अपने हाथ वीच नहीं ये स्रिष्टी दे, ये काइनात दे, कुद्रत दे हाथ विच है, परन्तु, कुद्रत दुवारा जनम देन तों बाद, जो मनोख दा जीवन है, मनोख अपने उस जीवन नू किस तरीके नाल, किस टांग नाल गुजारदा है, ये मनोख दी आपनी सूज समझ लियाकत, जां बुद्धी दे उपर निर्बर हुन्दा है, पाव मनोख अपनी सूज समझ दे उनसार जीवन नू सवार सकदा है, जां विगार सकदा है, अते उस दी आपनी निर्ख, अते पच्छान दा मुथाज हुन्दा है, लेखक स्पष्ट करदा है कि जनम लेंटों बाद मनोख अपने जीवन जोवी सेध परदान करदा है एस सेध उसदे अपने नजरी उसदे अपने विचारां उसदे अपने ख्यालां दी मोताज उन्दी है मनोख अपने जीवन जो वी दिशा दिन्दा है उस वेच फिर कुदरत दा कोई योगदान जा कुदरत दा कोई हिस्सा नहीं हुंदा पाव की ये मनोख दे अपने हात जा अपने वास हुंदा है किसे दावी जीवन ना ग्रहयां दी स्थिती दा पिखारी हुंदा है अते ना ही हाथ उपर लियां लीकां दा अते ना ही पिशली जूनी च कीते गए करमा दा ए फल हुंदा है हाँ जी एते लेखक ने तिन चीजां काउंट कीती हैं एक ग्रेयां दी स्थिती, दूसरा हाथू पर लियां लिकां, ते तीसरा पिछले जनम्च कीते कर्मादा फल, लेकर के ना तिना चीजा नू गिन के, जहां दरसा के एस पश्ट करना चौनदा है, कि मनुख दे जीवन दे हलात, मनुखी जीवन दी जाच, जो भी हुंदी है, ते जा फिर उस दे पिछले जनम्च कीते के कर्मादा फल, लेकर ना तिना चीजा नू किसे वी हादता के जिम्यवार नहीं ठहराया जासा, हां जी स्टूडेंट्स, उन लास्ट पैरे दे वेच लेक दा पड़ा थोड़ा परिवर्दा है, एस पैरे तुन लेकर ने पृत् पर चानना पाया है, लेट्स रीड, पृत्वी उपर व्यापक परस्थितियां कारण इस उपर जीवन पूंग रहा, अते फिर इना अनुकूल ए टाल दा रहा, अते इस दा विकास हुंदा रहा, इना सत्रन दा अर्थ ए है कि पृत्वी दे उपर जो हलात, जो परस्थिति जो वात्तावरन सी, वो जीवन दे अनुकूल सी, एसले तरती दे जनमतों बाद ये उपर जीवन दी शुरुवात हुई, फिर शुरुवात दो बाद जेस वी रूप विच ए जीवन शुरू हुया, वो तरती दे हलातां दे अनुसार ही परिवर्तत तबदील हुंदा रहा टालदा रहाते विक्सित हुंदा रहा, मनोख ने वी जेकर एसन सार विखे परवेश कीता, एसच वी परस्थितियां दा ही हात सी, उंज ता सूरज दुवाले नौग रह चकर ला रहे हन, पर केवल पृत्वी ही जीवन नाल परणाई गई, एसले क्योंकि जीवन अनुकू अनुकूल हालात एथे ही सन, कि जेकर तर्ती दे उपर मनोख न जनम होया, जा मनोख न जीवन संबव होया, ता इस दा कारण ऐस ही के तर्ती दे उपर जीवन दे अनुकूल हालात मौजूद सन, बेशक सूरज दुवाले नौग रहे चकर ला रहे हन, पर इन आ विचों किस इसे भी ग्रय दे उपर जीवन दी हुँद संबव नहीं है, इसलिए जीवन दे विकास ले केवल तर्ती दे नौँ ही कुदरत द्वारा वड़ियाया गया है, जा चुनेया गया है, क्योंकि तर्ती दे उपर ही जीवन दे अनुसार हालात मौजूद हान, पृत्वी उपर जीवन सदा तो नहीं सी, पृत्वी दे अपना जनम लग पाग पांच अर्ब वरे पहला गुया, आते अर्ब वरे ये जीवन तो सक्षणी रही, तो लेकर पस्पषट करधा है, क्योंकि पृत्वी दे उपर जीवन दी हुँद अरांब तो नहीं सी, हमेश्या तो नहीं सी क्योंकि प्रित्वी दा अपना जो जनम है उस दी उमर पाव प्रित्वी दी उमर पंज अर्ब वरे साल है ये प्रित्वी पंज अर्ब साल पुराणी है ते प्रित्वी दे जनम तो एक अर्ब साल तक इस दे उपर किसे जीवन दी होंद संभव नहीं हो सकी एथे जीवन पुंगरिया सिद पदरे जीव दी पदर प्रापत कर देया इसने टाई अर्ब वरे होर लाले सो लेखक ने इस पैरे विचे ब्यान कीता है कि तर्ती उपर अराम विच जीवन नहीं सी तर्ती दी उमर पंच अर्ब साल है एक अर्ब सालतों बाद इस देउपर जीवन दी शुरुआत होई ते सब्तों पहिना तरती देउपर पानी इकठा होया ते पानी दे व inventor ही मुडले रूप जीवन दी शुरुआत होई ते जो मुडले रूप जीवन शुरु होया इसने सदारन जीवन दी हालत प्रापत करन लई टाई अर बसाल दा समा लगा दिता So dear students, अजसे इस वीडियो विच पेज 91 दे, लास्ट पेरे तो लेके, पेज 92 दे, लास्ट पेरे तक रीडिंग कीती है अगली वीडियो विच असी 93 पेज दी रीडिंग करांगे Till then, good bye